नमस्कार दोस्तों, आगरकार आरी ने मिटियोर को भारतिये मार्केट में लॉंच कर दिया है इसके फूल डिटेल्ड वीडियो अल्रेडी यूटूब पे तीनचर दिन पहले से आने लग गए थे लेकिन नाज ओफिशली इस बाइक को आरी ने लॉंच कर दिया है चरीज वीडियो में मिटियोर के डिटेल्स, वीरिंस, प्राइसिंग और ओन रोड अग्यूबिलिटी के बारे में जान लेते हैं दोस्तों, एज एक्सपेक्टेड मिटियोर को तीन वीरिंस में लॉंच किया गया है जो की हैं स्टेलर, फायर बॉल और सूपर नोवा इस बाइक के साथ ही आरी ने अपने नए जे प्लैटफॉर्म को भी रोल आउट कर दिया है और अब ये आरी की लगबग घर आने वाली बाइक के अंदर यूज किया जाएगा मिटियोर में 350 CC का फ्यूल इंजेक्टिड लॉंग स्ट्रोक बीए सिक्स कंप्लाइंट एर कूल इंजिन को यूज किया गया है जो की एक सिंगल सेंडर यूनिट है ये इंजिन 20.4 PS की पावर जेनरेट करता है 27 Nm टॉर्क के साथ फ्यूल एफिशेंसी की बात की जाए तो ये 350 CC का इंजिन 38 kmpl की माईलेज जेनेट करता है ऐस पर आरी इस फिगर वैसे दोस्तों इसमें अब भी 5 स्पीड गेर बॉक्स से मिलता है एक और चीज़ दोस्तों थंडर बर्ड में जहां 20 लिटर वाला फ्यूल टैंक मिलता था इसके अंदर आरी ने घटा कर 15 लिटर का फ्यूल टैंक दिया है जिस फ्रेम पर इस बाइक को ड्वैलप किया गया है वो भी बिल्कुल नया है जो की एक डबल क्रेडल फ्रेम है जिसे टेलेस्कोपिक सस्पेंशन और ट्विन शोक अब्सॉर्वर के साथ लिंक किया गया है वैसे अपसाइड डाउन फोक्स की उमीद की जा रही थी अटलिस टॉप वेरिट में तो लेकिन वो फिलाल उपलप नहीं कराए गए ब्रेकिंग दिपार्टर में दोस्तों फ्रेंट में लाज 300 mm की डिस्क और रियर में 270 mm की डिस्क को यूज किया गया है इसमें अच्छी बात यह है कि इस बाइक में अब ड्यूल चैनल लेपिए से स्टेंडर्ड फीचर ओफर किया जा रहा है जो की कॉंपटिशन को देखते हुए एक भैतरीन फीचर है इसखった of this bike में फ्रन्ट में 18 inch के 100 by 90 Acos section के टायर को यूस किया गया है और एर में ó 90 x 70 को शेक्षिन वाले यूज को यूज किया गया है दोस्तों में केनिकल को छोड़ते हैं और बात कर लेते हैं इस गाड़ी ये मिलने वाली फीचर्स की तो इसमें के तो इस समार्टफोन कनेटिविटी इस सेबिचिल कोंसोल में टन बाई टन नेवीगेशन विद गूगल इंटीगरेशन का ओप्शनों भी दिया गया है यही नहीं इसके अंदर डे और नाइट दोनों मोड को एनेबल भी किया गया है इसी के साथ इस बाइक के अंदर एक य प्रैसिंग की बात करें तो इसके बेस्ट वेरिंट एक लागटू यज़ार्यूइच रूपीज में रिटेल किया जाएगा इसके प्रैसिंग के साथ और कमपटेशन को देखते हुए तो यह यगीनन एक वेल्य फोर्मनी प्रड़क्ट साबित होगा एक लाग पिचेतर हजार के प्रैस के साथ ये अपने प्राइम कॉमिटेटर जो की होंडा की हाइनेश 350 है उससे एक सस्ती बाइक साबित होती है लॉंच होने के साथ ही ये ना सिर्फ होंडा की हाइनेस बिल्कि जावा की बीए सिक्स रेंज और इंप्रियाल ले 400 जैसी बहतरीन बाइकों को सीधी टकर देगी वैसे फीचर्स और प्रैसिंग को देखते हुए ये अभी से एक बेस्ट सेलर बाइक साबित हो रही है इस बाइक के साथ ही आरी ने काफी सारे नए फीचर्स को फर्स ताइम इंडियन मार्केट में लॉंच किया है और ये एज अस्टेडर बेस्ट साबित होंगे आरी की आने वाली फीचर बाइक के अंदर जैसे की ट्रिपर मीटर जो इस बाइक के अंदर यूज किया गया है इसी को अब इंटरसेप्टर रेंज के अंदर भी धिरी धिरी यूज किया जाएगा तो दोस्तों फिलाल इस वीडियो में सिर्फ इतना ही उमीद है आपको वीडियो पसंद आया होगा चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक करना ना भूले आप सबका दिन शुब हो